Hello everyone, welcome to my channel ज्यान गंज में रहने वाले तपस्वी वो देख पाते हैं जो हम और आप नहीं देख पाते हैं करीब 600 साल पहले जो अचुता नन ने देख लिया जिनके सामने आज की परिस्थितियां कुछ इस प्रकार आ गई कि जैसे लगा उनकी आखों के सामने कोई मूवी चल रही है और उन्होंने जो देखा उसी को अपने कलम के द्वारा तामर पत्र पर उतार दिया और जो उन्होंने लिखा वही बातें आज सत्य साबित हो रहे हैं भविश्य मलिका वो पवित्र गंद जिसमें अचुतानद और उनके चार सखाओं ने मिलकर जो बातें लिखी आज 100% वो बातें सत्य हो रहे हैं वन बाई वन लेकिन जो बातें रिशी मुन्यों ने अपनी नजरों से देखी जिन घटनाओं को घटित होते हुए देखा हजारों वर्ष पहले आज के लोग क्यों उन्हीं बातों को न समझने के लिए तयार नहीं बोलने के लिए तयार अपने मुह से कि हाँ पुराणों में लिखी गई बातें 100% सत्य हैं चाहे वो भविश्य पुराण हो नारत पुराण हो शिव पुराण हो या कृष्ण और उद्धों की बातें लेकिन जो धिवाईन के मुह से निकली बाते थी और जिन बातों का जिक्र पुराणों में किया गया भविश्य मलिका में किया गया आज उन्हीं बातों को सत्य होत हुआ हम देख रहे हैं लेकिन आज भी बहुत लोग हमारे ही समाज में ऐसे हैं जो सिरे से इश्वर के अस्तित्व को न कारते हैं हाँ जब वो मुसीबत में फ़स जाते हैं तब हे इश्वर मुझे बचा लो ये कहना नहीं भूलते तो जिनें आप मानते नहीं अचानक मुसी अपने मूँ से कबूल कर लिजे कि आप आस्तिक हैं आपको भी स्प्रिच्वलिटी की जरूरत है क्योंकि आने वाले समय में ऐसी घटनाए भयानक रूप से घटित होने वाली हैं कि इनसान का विश्वास अपने आप पर से ही उठ जाएगा और तब वो मान लेगा कि पूरे ब्रंभांड को चलाने वाला रचाहिता जो है कहीं न कहीं बैठकर कल्यूक की बागडोर को कल की अवतार के हाथों सौंप चुका है और इसलिए कल की देव के मन के एकोर्डिंग उनके कर्मू का लेखा जोखा जो हर एक सोल का जिसकी बैलेंस शिट उनके हाथ में हैं उसके एकोर्डिंग आज घटनाएं घटित हो रहे हैं यानि कल की देव भी अपनी मनमानी नहीं करेंगे बल्कि अपने मिशन को लेकर 100% फोकस्ड होते हुए जो उन्होंने करने की ठान ली है उसी को वो करेंगे मनमानी नहीं बल्कि उनकी पहले से तैयार हुई वो सारी बाते है सारी चीजें हैं सारी घटनाएं जिन्हें समय समय पर वो करते जाएंगे अपने मिशन के दोरान लेकिन कल की देव का मिशन आसान नहीं बेहत मुश्किल है और बहुत सारे लोग आज के असुरी शक्तियां उनके रास्ते में रोड़े अटकाने के लिए तैयार खड़े हैं इसलिए उन्हें तैयार किया गया परशुराम के दोरा भगवान श्यू शक्ति के दोरा कि उनके अंदर इतनी शक्ति रहे कि कभी भी उनके कदम तगमगाए नहीं डिसीजन लेने में उन्हें कोई संकोच ना हो और डिसीजन लेते समय अस्बंजस की इस्तिति उनके सामने ना पैदा हो इच्छा शक्ति यानि विल पावर वो पावर होती है कि इनसान के पास कुछ भी नहीं तो भी वो बहुत कुछ कर सकता है अपने जीवन में लेकिन संकल शक्ति ही यदि आपकी वीख हो जाए कमजोर हो जाए तो भला अपने मिशन को आप काम्याब कैसे करेंग कल की देव के मिशन में बेहत आवश्यक है और इसलिए ही कल की देव है खास हम लोगों से अलग एक मानों के रूप में भी उनके पास है वो डिवाइन विल पावर वो डिटर्मिनेशन जो उनके गोल को अचीव करने के लिए उनके पास हमेशा रहेगी लेकिन उस गोल को अ फिर उठते हैं फिर खड़े होते हैं फिर नए जोश के साथ आगे बढ़ते हैं उसी प्रकार कल की देव के मिशन में उन्हें गिराने के लिए उन्हें बेज़ज़त करने के लिए आज की असुरी शक्तियां तरह तरह के रूप में उन पर ना सिर्फ आरोप लगाएंगे बलकि उनके मिशन को फेल करने के लिए और अपने पीठ थपतपाने के लिए हमेशा तयार रहेंगे लेकिन कल की देव का मिशन इतना कमजोर नहीं है इसलिए डिवाइन ने पहले ही उनके अंदर वो विल पावर वो डिटर्मिनेशन लाकर खड़ा कर दिया है जो किसी भी तुफान के सामने प्रलाइक के सामने किसी भी ऐसी भयानक घटना को देखकर जो कभी नश्ट नहीं हो सकती और इसलिए कल की देव अपने उसी संकल्प शक्ति आत्म शक्ति के द्वारा मजबूत इच्छा शक्ति के द्वारा अपने मिशन को काम्याब करते हुए इस धरा एक नए युक का निर्मान करने में पूर्णता सक्षम होंगे और उनके साथ महाकाल का आशिरवाद और जिनके साथ हैं शिव शक्ति का आशिरवाद जिनके साथ उनके गुरू का आशिरवाद उनके माता पिता का आशिरवाद देवी देवतागण का आशिरवाद वो भला अपने mission में unsuccessful कैसे हो सकता है तो कल की देव की ही तरह कल की देव चाहेंगे कि उनके भक्तों में भी वो determination और willpower जागरत हो जिसके द्वारा कल यूग में आने वाले विशम परिस्थितियों में भी वो डट कर खड़े रह सकें गिरें फिर उठें और फिर आगे बढ़ें ना किसी के सामने जुकना है ना किसी को जुकाने की कोशिश करने है बलकि अपने अंदर अपने ego को खत्म करके अपने willpower को मजबूत रखकर अपने determination के साथ अपने goal को achieve करने के लिए अपने जीवन में निरंतर प्रयतनशिल बने रहना है Thank you very much for watching my video